तो दोस्तों, राजस्थान की उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री श्रीमती दिया कुमारी जी के द्वारा विधानसभा में आज यानी 8 फरवरी 2024 को अपना बजट प्रस्तुत किया। तो इस वीडियो में इसी बजट की highlight आपको बताऊंगा और आपको वो highlight बताऊंगा कि एक किसान के लिए, एक आम जनता के लिए और एक स्टूडेंट के लिए इस बजट में क्या-क्या घोषणाएं की गई और इस बजट में कौन-कौन सी नई सरकारी योजनाओं की घोषणा की गई है और इस बजट से आम जनता को कितना फायदा मिलने वाला या लाभ मिलने वाला है। क्योंकि अपन तो अपने फायदे वाली बात करेंगे, मैं भी तो एक किसान का बेटा हूं। और इसके साथ साथ बीजेपी का जो संकल्प पत्र था और उस संकल्प पत्र में बीजेपी के द्वारा राजस्थान की आम जनता से जो वादे किए थे उन वादों को इस बजट में कहां तक पूरा किया है वो तुलनात्मक अध्ययन भी आपको बताऊंगा। इसलिए जो वीडियो है वो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाली है। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो दोस्तों, श्रीमती दिया कुमारी जी के द्वारा विधानसभा में जो बजट प्रस्तुत किया गया, शायद इस बजट की highlight आपने टीवी चैनल के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से जरूर देख भी ली होगी और सुन भी ली होगी, लेकिन शायद आपने इसका तुलनात्मक अध्ययन नहीं किया, क्योंकि ये जो बजट था इस बजट के लगभग 50 पेज थे और इन 50 पेजों का 2 मिनट में एनालाइज करना या तुलनात्मक अध्ययन करना इतना आसान नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपके लिए तुलनात्मक अध्ययन लेकर आया हूं कि यहां पे बीजेपी की सरकार के द्वारा जो राजस्थान की जनता से वादे किए थे उन वादों को ये पूरा कर भी रही है या नहीं भी कर रही है। तो यहां पे बजट की जो मोटी मोटी और मुख्य मुख्य बातें हैं जो एक आम जनता के हित के लिए, केवल वही मैं आपको बताऊंगा। चलिए तो शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहले इस बजट के अंदर जो बड़ी घोषणा की गई है वो है लाडो प्रोत्साहन योजना। अब इस योजना के तहत गरीब परिवार में बालिका के जन्म होने पर बालिका को 1 लाख की सेविंग बॉन्ड है वो दिया जाएगा। 1 लाख सेविंग बॉन्ड को इस तरह से समझ लीजिएगा कि 1 लाख की एफडी है वो दी जाएगी और ये 1 लाख की एफडी बालिका की उम्र जब 21 वर्ष हो जाएगी तो डायरेक्ट उसके बैंक खाते में आने वाली है। अब ये जो लाडो प्रोत्साहन योजना है इसके तहत यहां पे सरकार के द्वारा बालिका का विकास जैसे जैसे आगे रहेगा, जैसे जैसे वो आगे पढ़ाई करते रहेगी तो उसको स्कॉलरशिप के रूप में यानी छात्रवृत्ति के रूप में और भी राशि दी जाएगी। कौन सी क्लास में क्या राशि दी जाएगी वो आपको बता देता हूं। देखिए, कक्षा 6 में पढ़ने पर 6000 रुपए, कक्षा 9 में 8000 रुपए, कक्षा 10 में 10,000 रुपए, कक्षा 11 में 12,000 रुपए, कक्षा 12 में 14,000 रुपए और व्यवसायिक कोर्स करती है तो 50,000 रुपए दिए जाएंगे।
अब यदि इसका तुलनात्मक अध्ययन करें तो इस प्रकार की जो योजना है अपने राजस्थान में पहले भी संचालित थी, नाम अलग अलग था, यहां पे नाम बदल दिया। यहां पे देखिए बालिका प्रोत्साहन राशि वो भी चल रही थी, राजश्री योजना है वो भी चल रही थी। तो बालिका के जन्म पे और सरकारी स्कूल में पढ़ने में तो उस समय भी स्कॉलरशिप दी जाती थी, लेकिन हां इतना है कि इस लाडो प्रोत्साहन योजना के अंदर जो स्कॉलरशिप की राशि है वो हजार पांच सौ रुपये हर क्लास में है वो बढ़ा दी गई है। लेकिन इसकी एक और भी खास बात है, ये जो कक्षा वाइज राशि मिलने वाली है ये केवल जब बालिका सरकारी स्कूल में पढ़ेगी ना तो ही मिलेगी, प्राइवेट स्कूल में पढ़ने से ये राशि है वो नहीं मिलेगी। ठीक है, चलिए इसके अलावा यहां पे देखिए दूसरी घोषणा मैं आपको बता रहा हूं, जो भी अल्प आय के लोग हैं अपने राजस्थान में, जो भी सीमांत किसान है, किसान की श्रेणी में आते हैं जिनकी वार्षिक आय काफी कम है, तो ऐसे परिवार के जो भी बालक बालिका हैं पूर्व प्राथमिक कक्षाएं यानी एलकेजी यूकेजी से लेके कॉलेज तक बिल्कुल फ्री में वो पढ़ाई करेंगे। लेकिन आपको मैं ये भी बता देता हूं केवल गरीब परिवार है इसमें शामिल होंगे। अपनी राजस्थानी भाषा में बोलते हैं ना वो दायनाडे है ना, दायनाडों को इसके अंदर शामिल नहीं किया गया। इसके साथ साथ अब यहां पे कक्षा एक से लेके बारहवीं तक पढ़ने वाले बालक बालिकाओं को सालाना हजार रुपए की स्कॉलरशिप है दी ही जाएगी। लेकिन इसकी भी खास बात है, यहां पे कक्षा एक से आठ तक तो बालक बालिकाओं यानी लड़के और लड़कों दोनों को, लड़की और लड़कियों को दोनों को यहां पे शामिल किया है, और इसके साथ नौ से बारह तक केवल लड़कियों को शामिल किया गया। लेकिन ये जो राशि है ना, ये भी सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बालिकाओं को ही मिलने वाली है, प्राइवेट वालों को नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे जो अन्नपूर्णा योजना थी, अपन जो अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना बोल रहे थे पहले इसका नाम ये था, तो इसके तहत अब जो भोजन मिलेगा, जो रसोई की थाली मिलेगी, उसमें अब 600 ग्राम है वो भोजन मिलेगा। पहले ये जो भोजन था वो 450 ग्राम ही मिला करता था। अब यहां पे देखिए पहले जो गवर्नमेंट की थाली की राशि हुआ करती थी वो सत्रह रुपए थी, अब इसकी राशि बढ़ा के है वो बाईस वो कर दी। हालांकि वैसे ये जो आम जनता को है उनको तो वैसे फ्री मिलती रहेगी टोकन के हिसाब से, लेकिन जो भी जो रेडी लगाते हैं ना, ये जो रसोई की गाड़ी लगाते हैं, उनकी राशि बढ़ाई गई। इसके साथ साथ यहां पे जो गर्भवती महिला, अब उस गर्भवती महिला को बच्चे के जन्म पर यहां पे है पांच हजार रुपए की राशि दी जाएगी, और ये जो राशि है दो किस्तों में दी जाएगी, ढाई ढाई हजार रुपए की। और इसके बाद यहां पे देखिए अगले साल है इसकी जो राशि बढ़ा के है साढ़े छह हजार रुपए कर दी जाएगी। अब यहां पे एक तुलनात्मक अध्ययन आपको बता रहा हूं, जो बीजेपी का संकल्प पत्र था उसमें यह कहा गया था जो गर्भवती महिलाएं होंगी उनको आठ हजार रुपए की राशि दी जाएगी, लेकिन भैया इस बजट में आठ हजार रुपए की राशि नहीं की गई है, इसमें पांच हजार रुपए की राशि की गई है। और उसके बाद आगे अगले साल के बाद यहां पे साढ़े छह हजार रुपए किए गए हैं। तो भैया यहां पे है तकरीबन पंद्रह सौ रुपए वो कम कर दिए हैं, और पंद्रह सौ तो क्या वैसे तो तीन हजार रुपए कर दिए, आठ हजार की बात थी, और सबसे पहले पांच हजार देने की घोषणा कर रहे हैं। तो ये इसका तुलनात्मक अध्ययन।
इसके साथ साथ यहां पे जो लखपति दीदी योजना है इसकी शुरुआत की गई है और इस योजना के तहत 5 लाख महिलाओं को उनकी जो सालाना आय है वो 1 लाख रुपए तक ले जाने की घोषणा की गई है। जो भी गरीब महिलाएं हैं जो संगठन बना के हैं काम करती हैं, तो ऐसी महिलाओं की आय है वो कम थी सालाना बीस हजार रुपए, पचास हजार रुपए, लेकिन सरकार ने यह घोषणा की है कि अब उनकी आय है हम 1 लाख तक है वो ले जाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए समय समय पे है उनको प्रशिक्षण भी दिया जाएगा, रोजगार के अवसर भी दिए जाएंगे। लेकिन यहां पे इसका तुलनात्मक अध्ययन बताऊं, अपना जो बीजेपी का जो संकल्प पत्र था उसमें 6 लाख महिलाओं को है 1 लाख आय करने की घोषणा की गई थी, लेकिन बजट में केवल 5 लाख महिलाओं का नाम यहां पे लिया गया। तो 1 लाख महिला हैं वो खा गए बीजेपी वाले। चलिए इसके बाद यहां पे जो पेंशन है, वृद्धा पेंशन है, अपनी जो सामाजिक पेंशन है, बूढ़ा पेंशन जिसे अपन बोलते हैं, उसकी राशि 1000 से बढ़ा के यहां पे अब जो पेंशन मिलेगी है वो 1150 रुपए मिलेगी, यानी तकरीबन 150 रुपये है वो बढ़ा दिए गए। अब यहां पे देखिए जब कांग्रेस की सरकार थी तो उस समय है सबकी है वो 1000 रुपए थी। उसके बाद जिनकी उम्र बहुत ज्यादा हो गई थी, लगभग नब्बे पिचासी के लगभग थी, उनकी यहां पे 1500 रुपए की गई थी। लेकिन जो आम व्यक्ति थे जिनको यहां पे 1000 रुपए मिल रही थी, अब उनको 1150 रुपए मिलेगी। और ये जो 1150 रुपए ना अगले वर्ष से मिलेगी, अभी से ये शुरू नहीं होने वाली। हालांकि ये 1150 रुपए की घोषणा है, माननीय जो सीएम लाल हैं अपने भजन लाल जी हैं, उन्होंने 30 जनवरी को इसकी घोषणा भी की गई है। ठीक है, तो यहां पे देखिए इसमें थोड़ी सी राशि बढ़ने वाली है। लेकिन यहां पे एक सवाल ये उठता है, कुछ साथियों का यह कहना है कि हमें तो अभी तक भी 1000 नहीं मिल रही है, अभी तक भी 750 मिल रही है। तो भैया आपने उस समय महंगाई राहत कैंप के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया होगा, इसी वजह से आपको ये 750 रुपए मिलेगी। तो गवर्नमेंट चाहेगी कि कहीं से कहीं पैसे वो बचाए जाए। ठीक है, चलिए इसके बाद यहां पे एक सबसे बड़ी घोषणा, अब यहां पे जो चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना चल रही थी, जिसे अपन चिरंजीवी योजना के नाम से जानते थे, अब उसका नाम बदल दिया गया और नाम बदल के ये कर दिया है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना। अब जो चिरंजीवी योजना है वो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना के नाम से वो जानी जाएगी। लेकिन इसकी भी खास बात है, यहां पे चिरंजीवी योजना के तहत जो भी लाभ मिल रहे थे वो लाभ है लगातार मिलते रहेंगे, लाभ में किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं की गई है। अभी मेरे सुनने में यह आ रहा था कि चिरंजीवी योजना वो अपने मई तक चलने वाली है, ठीक है ना, नियमानुसार। अब यहाँ पे जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं वो इस योजना के तहत लोगों का इलाज नहीं कर रहे हैं। वो इलाज इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि जो पिछली सरकार थी या जो भी उनका बजट था वो बजट उनके अकाउंट में नहीं है, तो यार वो फ्री में इलाज कहां तक कर देंगे। लेकिन अब ये जो अपनी नई जो घोषणा की गई है मुख्यमंत्री आयुष्मान योजना है स्वास्थ्य वाली, तो इसके तहत फिर से है आपकी जो स्वास्थ्य जो भी जांच पड़ताल होगी, जो भी आपको बीमा मिलने वाला है वो सारी है इस योजना के तहत आपको मिलेंगे। चलिए इसके बाद यहां पे देखिए 60 से 80 वर्ष तक के जो भी बुजुर्ग है यानी जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनको रोडवेज में है आधा किराया ही लगेगा। हालांकि कांग्रेस सरकार में इतनी उम्र के लोगों का जो किराया लग रहा था वो 30% तक लग रहा था, अब इसको 50% कर दिया गया, 50% कर दिया है। ठीक है, चलिए अब यहां पे किसानों की बात करेंगे एक दो, तो किसानों के लिए क्या क्या किया है। एक तो यहां पे मुफ्त बीज है किसानों को दिए जाएंगे हर फसल के, ठीक है ना, उसका भी एक टारगेट रहेगा, सभी को नहीं दिए जाएंगे, अलग-अलग क्षेत्र में इनकी संख्या वो कम ज्यादा हो सकती है। लेकिन ये कोई बड़ी घोषणा नहीं है, क्योंकि इससे पहले भी अपने राजस्थान में जो कांग्रेस सरकार थी वो भी तो किसानों को मुफ्त में बीज है वो दे रही थी। मैं भी किसान का बेटा हूं, मैं भी मेरे घर में है जो बीज है वो लेकर आया था, है ना, तो ये कोई बड़ी घोषणा नहीं। इसके बाद एक और नई घोषणा, ये मुझे सबसे अच्छी लगी। अब किसानों को यहां पे है जीसीसी कार्ड दिया जाएगा। जीसीसी कार्ड का मतलब है गोपाल क्रेडिट कार्ड। जिस प्रकार से किसान क्रेडिट कार्ड होता है ना, एक किसान को मिलता है केसीसी कार्ड, उसी प्रकार से अब आपको जीसी कार्ड दिया जाएगा। और इस जीसी कार्ड के तहत आपको एक लाख रुपए की जो राशि है वो बगैर ब्याज के मिलने होगी, कोई भी ब्याज आपको नहीं लगने वाला। और ये जो जीसी कार्ड है वो एक पशुपालक के लिए, आम जनता के लिए नहीं, जो किसान है और जो पशुपालन करता है उसके घर में एक दो पशु हैं और इसके बाद वो पशु बढ़ाने की आगे है मेहनत करेगा, कोशिश करेगा, तो उसके लिए चारा खरीदने के लिए, उनका इलाज कराने के लिए लोन मिलेगा जेसीसी कार्ड। अगर आपने नहीं बनाया है तो बना लीजिएगा और इसके लिए संबंधित जो भी आपका बैंक है उस बैंक से संपर्क कर लीजिएगा, जहां से आपका केसीसी कार्ड बना हो ना उसी बैंक से संपर्क कर लीजिएगा, वो आवेदन फॉर्म आपको देंगे और आपको ये जीसी कार्ड है वो बना के वो दे देंगे। चलिए इसके साथ यहां पे देखिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, एक लाख रुपए आपको मुफ्त मिल रहे हैं, तो ये घोषणा मुझे अच्छी लगी, ठीक है। इसके बाद यहां पे PM किसान निधि योजना की बात करें तो इसकी भी घोषणा की गई है। अब इस PM किसान निधि योजना के तहत 6000 की बजाय आपको 8000 रुपए है सालाना मिलने वाले हैं। लेकिन भैया यहां पर भी बीजेपी ने गफला कर दिया है और गफला यह कर दिया है कि यहां पे अपना जो संकल्प पत्र था बीजेपी का, उसमें उन्होंने यह वादा किया था कि PM किसान निधि योजना के तहत हम प्रति किसान के सालाना बारह हजार रुपए कर देंगे। लेकिन भैया बारह हजार रुपए तो नहीं किए इन्होंने, इन्होंने तो भैया आठ हजार यानी दो हजार रुपए बढ़े। हालांकि थोड़े दिन पहले सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी बजट प्रस्तुत किया गया था, उसमें यह घोषणा की गई थी कि अब आठ हजार रुपए आपको सालाना मिलेंगे, लेकिन दो हजार रुपए की राशि बढ़ी, लेकिन वादा तो पूरा नहीं हुआ ना, तो यहां पे है बीजेपी अपने वादे से वो मुकर गई। अब यहां पे देखिए ये भी जो राशि है ना आपको अगले साल से मिलेगी, अभी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो किसानों के लिए दो तीन बड़ी घोषणा, इसके बाद जो भी बीज उपचार के हैं, पानी से संबंधित हैं, इस प्रकार की लाइन है, घर घर नल है वो लगवाना है, इस प्रकार की भी घोषणाएं की गई, ठीक है। इसके बाद यहां पे देखिए एक और सबसे बड़ी घोषणा यहां पे की गई है इस बजट के अंदर। अब यहां पे सीएम विश्वकर्मा पेंशन योजना की शुरुआत की गई। आपने PM विश्वकर्मा योजना के बारे में अच्छी तरह से सुना होगा, नहीं पता जिन साथियों को तो मैंने भी धर धर के दबा दबा के वीडियो बनाए, सारा सिस्टम उसमें मैंने समझा रखा है। जो भी गवर्नमेंट योजनाओं के इंपॉर्टेंट वीडियो हैं उन सभी वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आराम से देख लीजिएगा जब भी आपको टाइम मिले। हर के बारे में मैंने बताया। तो यहां पे अब क्या है, जो PM विश्वकर्मा योजना है अपने राजस्थान में उसको सीएम विश्वकर्मा पेंशन योजना के नाम से लागू कर दिया।
अब यहां पे इस योजना के तहत जो भी श्रमिक होंगे, इस योजना से जो भी जुड़े होंगे, उनको 60 वर्ष की उम्र होने के बाद है 2000 रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। लेकिन ये 2000 रुपए वैसे डायरेक्ट नहीं मिलेंगे। यहां पे 18 से लेके 45 वर्ष का जो भी श्रमिक होगा उसको प्रति माह 100 रुपए जमा कराने पड़ेंगे। यूं समझ लीजिएगा कि सालाना बारह सौ रुपए के लगभग आपको जमा करवाने पड़ेंगे। तो आपको 60 साल उम्र होने के बाद है ये 2000 रुपए की राशि है लाइफ टाइम तक वो मिलती रहेगी जब तक आप परलोक नहीं सिधार जाओगे। अगर आप 60 साल के होते ही मर जाओगे तो फिर तो जो नॉमिनी नॉमिनी है उनको पैसे दिया गया। इस योजना के तहत अगर अपने एक अनुमान लगाएं कि 18 वर्ष से लेकर 60 साल के बीच में यदि अपन जमा करवाते हैं तो तकरीबन पचास पचपन हजार रुपए के लगभग हमें ये राशि जमा करानी पड़ती है। फिर 2000 रुपए हमें प्रति माह वो मिल जाते हैं। चलिए, इसके अलावा सत्तर हजार पदों पे भर्ती की जाएगी, अलग अलग डिपार्टमेंट में भर्तियां निकाली जाएंगी। लेकिन अभी ये घोषणा की गई भी सत्तर हजार पदों पे तो होने वाली है नहीं भर्तियां, लेकिन कब से शुरू होंगे इसकी कोई भी घोषणा नहीं की गई। हालांकि ये तो पहले भी अपने संकल्प पत्र में कहा गया था कि भाई इतनी अपन भर्तियां हैं वो निकालेंगे, तो ये काम अपना वो पूरा कर रही है। और धीरे धीरे अभी जैसे पांच साल आएंगे ना, तो इन पांच साल के दौरान है सत्तर हजार भर्तियां वो निकलने वाली। फिर भी देखते हैं कि समय के अनुसार क्या परिवर्तन होता है। चलिए, इसके बाद यहां पे देखिए एक जो इनकी योजना थी वो इन्होंने पूरी कर दी हंड्रेड परसेंट। कौन सी? अपनी जो पीएम उज्ज्वला योजना थी जिसके तहत आपको चार सौ पचास रुपए में गैस सिलेंडर दिया जाएगा, तो भैया वो चार सौ पचास रुपए में गैस सिलेंडर मिल रहा है। तो ये बात तो मुझे अच्छी लगी कि एक वादा तो उन्होंने पूरा पूरा किया है। अब यहाँ पे कुछ साथियों की यह भी शिकायत है कि सर हम भी तो पीएम उज्ज्वला के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन हमारे खाते में तो चार सौ पचास रुपए की वो सब्सिडी है वो तो आई नहीं, हमारे यहाँ तो तीन सौ रुपये नहीं है। अरे मामला क्या भैया, देखिए ये तो मेरे को खुद के नहीं समझ में आ रहा है कि आपको ये पूरी सब्सिडी वो क्यों नहीं मिली है। तो इसका तो अपन एनालाइज करेंगे, लेकिन मैं आपको कहना चाहूंगा यदि इस योजना के तहत जो चार सौ पचास रुपये आपको जो सिलेंडर मिलने वाला था अगर उसमें आपको नहीं मिला और उतनी सब्सिडी आपके खाते में नहीं आई है, तो संबंधित जो भी गैस एजेंसी है उनसे आपको संपर्क करना चाहिए कि इसका क्या कारण रहा, क्योंकि उचित कारण तो वही बता सकते हैं, क्योंकि वही आंकड़े भेजते हैं। अब उन्होंने आंकड़े किस आधार पे भेजे हैं तो वो तो उनको पता है, फिर भी इसके बारे में हम विचार करेंगे, निर्णय करेंगे, देखेंगे मामला क्या है, फिर आपको सही जानकारी वो दे पाएंगे। तो दोस्तों ये है बजट की मोटी मोटी बातें, आशा रखता हूं कि शायद आप समझ गए होंगे। अब यदि इस पूरे बजट की मैं आपको एनालाइज करके बताऊं तो भैया बीजेपी का ये जो बजट था कोई खास बजट नहीं था, क्योंकि यहां पे बीजेपी के द्वारा कोई नई घोषणाएं तो नहीं की गई इतनी, जो भी पुरानी योजनाएं थी एक दो योजना का तो नाम बदल दिया और एक दो योजना की थोड़ी बहुत है हजार पांच सौ रुपए है वो बढ़।
ऐसे में इनका पूरा बजट है वो समेट गया। लेकिन अगर जनता हित की बात करें तो जनता हित में ये जो बजट है, मेरे तरीके से मैं इसको आपको बताऊं तो हाथ ऐसा है। अब आप समझ लीजिएगा, कोई मतलब नहीं इस बजट का। जो वादे बीजेपी की सरकार ने किए थे, जो सोच अपन रख रहे थे, राजस्थान की जनता सोच रही थी कि आने वाली जो बीजेपी सरकार है ये ये करेगी, उसमें ये खरी नहीं उतरी। अब या बीजेपी वाले आप जानो और राम जानो, लेकिन बजट चाहे कितना भी खराब हो, लेकिन एक बात और आपको बताऊंगा भैया, अपने सेंटर में तो पीएम मोदी आने वाला है। अब जो कांग्रेस के भगत थे ना, वो भी मोदी साहब को वोट देंगे और ये तय बात है। आपको साथी कह सकते हैं आप तो बीजेपी के सपोर्टर और भैया सपोर्टर नहीं हो, मैं तो एनालाइज करता हूं। मैंने पहले भी कहा था आपको कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार नहीं आएगी और नहीं आई। अब उस समय कुछ लोगों ने मेरे पे लांछन लगाया, नहीं आप तो बीजेपी के भगत हो और ऐसे और वैसे। नहीं यार, आंकड़े आते हैं, मैं क्या करूं। तो वो इसी आंकड़ों के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं कि सेंटर में मोदी आएगा, मोदी आएगा, बीजेपी सरकार आएगी। ठीक है, आशा रखता हूं अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। और इस बजट के बारे में आपकी क्या राय है वो तो मुझे कमेंट करके आप बता ही दोगे। वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।